Welcome to study our target. Study our target के इस चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में Indian History यानी भारतीय इतिहास के इंपॉर्टेंट 170 प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो पिछले 50 वर्ष से ज़्यादा रिपीट हुए प्रश्न हैं। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो को लाइक भी जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन दिया गया है, किस सैनिक ने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ किया? मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ किए थे। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? बैरकपुर से प्रारंभ हुआ था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो मंगल पांडे ने अपना बलिदान अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में दिया था बलिदान सबसे पहले। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कानपुर में नेतृत्व किसने किया? तात्या टोपे ने कानपुर में नेतृत्व किया था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह की महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? हिंदू मुस्लिम एकता जो है इसकी महत्वपूर्ण विशेषता थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का मुख्य कारण क्या था? तो चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग जो था इसका मुख्य कारण था। बेगम हजरत महल ने किस स्थान पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया? लखनऊ में किया था बेगम हजरत महल ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग भारत का गवर्नर जनरल था। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? मणिकर्णिका जो था ये रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम था। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? नेता कुंवर सिंह ने बिहार में किया था। नेता कुंवर सिंह की मृत्यु कब हुई? 9 मई अठारह सौ अंठावन ईस्वी को नेता कुंवर सिंह की मृत्यु हुई। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह किस उर्दू कवि ने देखा था? मिर्जा गालिब ने देखा था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का आंदोलन किस कारण असफल रहा? केंद्रीय संगठन की कमी तथा पूर्व योजना का न होना, इसी कारण से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो था यह असफल रहा था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को किसने षड्यंत्र की संज्ञा दी? जेम्स आउटरम और डब्ल्यू टेलर ने षड्यंत्र की संज्ञा दिया था। इलाहाबाद को किसने आपातकालीन मुख्यालय बनाया? लॉर्ड कैनिंग ने आपातकालीन मुख्यालय बनाया। गढ़कारी, गढ़कारी विद्रोह का केंद्र कौन सा था? कोल्हापुर, कोल्हापुर था। किस इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था? बी डी सावरकर ने कहा था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय को किस स्थान पर निर्वासित किया गया? रंगून में निर्वासित किया गया था। किसकी वीरता से प्रभावित होकर ब्रिटिश अधिकारी ह्यूरोज ने कहा कि भारतीय क्रांतिकारियों में यह असली मर्द है? तो रानी लक्ष्मीबाई की वीरता से प्रभावित होकर कहा था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी क्रांति का चिन्ह क्या निश्चित किया गया? कमल व चपाती निश्चित किया गया था। किसने कहा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति है? कार्ल मार्क्स ने कहा था।
इस विद्रोह को, इस विद्रोह के समय जगदू, जगदीशपुर के राजा कौन थे? कुंवर सिंह थे। मंगल पांडे को कब फांसी दी गई? आठ अप्रैल अठारह सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दी गई थी। सन्यासी विद्रोह का उल्लेख किस उपन्यास में किया गया है? आनंद मठ में किया गया है। किसने कहा कि कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं? बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था। अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में दिल्ली में इसका नेतृत्व किसने किया? बहादुर शाह जफर ने किया था। तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग तात्या टोपे का वास्तविक नाम था। दादा भाई नौरोजी ने किस समिति की स्थापना की? भारतीय सुधार समिति की स्थापना की थी। भारतीय सुधार समिति की स्थापना कब हुई? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच की अवधि को क्या कहा जाता है? तो देखिए, इसको उदारवादी चरण बोला जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा हुई? डॉक्टर ए ओ ह्यूम के द्वारा हुई थी। उसके बाद यहाँ पर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, इससे रिलेटेड क्वेश्चन नीचे देखने वाले हैं, ठीक है। तो पहला है, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने किया था। किस कांग्रेसी नेता को भारत का महान वृद्ध व्यक्ति कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को भारत का महान वृद्ध, grand old man of India बोला जाता है, great old man of India. अगला क्वेश्चन है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब व किसके काल में पारित हुआ था? उन्नीस सौ चार ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के समय में पारित हुआ था। भारतीय सिविल सेवा में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन था? सत्येंद्रनाथ टैगोर था। हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? ए ओ ह्यूम को कहा जाता है। पहली बार कौन सा भारतीय ब्रिटिश सांसद के लिए निर्वाचित हुआ? दादा भाई नौरोजी हुए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक कहाँ हुई? मुंबई में हुई थी। भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। आगे बढ़ते हैं, किसकी गिरफ्तारी के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में नया मोड़ आया? बाल गंगाधर तिलक की गिरफ्तारी के बाद नया मोड़ आया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक में कितने लोगों ने भाग लिया? बहत्तर लोगों ने भाग लिया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ पाँच ईस्वी के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। किस कांग्रेस नेता को नरमदलीय नेता नहीं माना जाता था? बाल गंगाधर तिलक को मान, नहीं माना जाता था। बंगाल विभाजन व बंगाल विभाजन कब व किस वायसराय ने किया? उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में लॉर्ड कर्जन ने किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन था? तो बदरुद्दीन तैयब जी थे। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव सर्वप्रथम किस भारतीय ने लड़ा था? दादा भाई नौरोजी ने लड़ा था। भारतीय कांग्रेस के साथ इंडियन एसोसिएशन का विलय कब हुआ? अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ। A nation in the making नामक पुस्तक किसने लिखी? सुरेंद्र नाथ टैगोर ने लिखी थी। लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना किसने की? द्वारिका नाथ टैगोर ने किया था।
भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के 1905 से 1917 की अवधि को क्या क्या कहा जाता है? उग्रवादी चरण कहा जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? लाला हरदयाल। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा? बाल गंगाधर तिलक ने कहा। मार्ले मिंटो रिफॉर्म किस वर्ष हुआ? 1909 में हुआ था। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राह्य नाम क्या है? मार्ले मिंटो सुधार है। भारत में गरमदलीय कौन थे जो बाद में एक योगी व दार्शनिक बन गए? अरविंद घोष थे। मैडम भीखाजी रुस्तम 1909 ईस्वी में पेरिस में कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित करती थी? पैट्रियट। भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 में हुई। होम रूल आंदोलन का सूत्रपात कब हुआ? 1916 में। अखिल भारतीय होम रूल आंदोलन की प्रवर्तक कौन थे? डॉक्टर एनी बेसेंट थे। बाल गंगा बाल गंगाधर द्वारा आरंभ की गई पत्रिका कौन सी थी? केसरी थी। भारतीय इतिहास में 1911 का क्या महत्व है? तो इसका महत्व है राजधानी का कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरण 1911 में हुआ था। ठीक है, मतलब स्थानांतरण की घोषणा हुई थी और 1912 में कर दिया गया था। अनुशीलन समिति किससे संबंधित है? पी के मिश्रा से। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन कब हुआ? 1907 ईस्वी में। मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की? सलीमुल्लाह और आगा खान ने मुस्लिम लीग की स्थापना किया था। स्वदेशी आंदोलन किस कारण आरंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरोध में आरंभ हुआ था। बंगाल विभाजन के विरोध में विद्रोह का संचालन किसने किया? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया। लखनऊ समझौता कब हुआ? 1916 में हुआ। निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? अरविंद घोष ने। 1906 ईस्वी को कांग्रेस कोलकाता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? दादा भाई नौरोजी ने की। 1908 को बंगाल तिलक को किस वर्ष की कितने वर्ष की जेल हुई? 1908 ईस्वी को बाल गंगाधर तिलक को कितने वर्ष की जेल हुई? छः वर्ष की जेल हुई थी। बंगाल से बिहार कब पृथक हुआ? 1912 में। राजनीति राजनीति स्वतंत्रता की प्राणवायु है, यह शब्द किसने कहे? अरविंद घोष ने कहे। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब हुआ? 1908 ईस्वी में हुआ। लॉर्ड हार्डिंग द्वारा बंगाल का विभाजन कब रद्द हुआ? 1911 में। 1916 ईस्वी में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता किसने कराया? डॉक्टर एनी बेसेंट ने कराया। अलीपुर बम कांड में अरविंद घोष का बचाव किस वकील ने किया? सी आर दास ने किया था। सूरत अधिवेशन कब हुआ? 1907 में हुआ। मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसने कहा था? सरोजिनी नायडू ने कहा था। गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया? बाल गंगाधर तिलक द्वारा लिखा गया था। कमा गाटा मारू कामा गाटा मारू क्या था? कनाडा की यात्रा पर निकला जहाज था। किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शीर्ष गीत वंदे मातरम था? स्वदेशी आंदोलन।
अनुशीलन समिति क्या थी? ये क्रांतिकारी संगठन थी। भारत में गरमदलीय आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है। महाराष्ट्र में गणपति उत्सव का शुभारंभ किसने किया? बाल गंगाधर तिलक ने किया था। दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। वीडियो को एंड तक देखिए। आगे बढ़ते हैं। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को कहा जाता है। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? आगा खां था। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई? 1913 ईस्वी में हुई। महाराष्ट्र में होम रूल आंदोलन किसने चलाया? बाल गंगाधर तिलक ने चलाया। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सर्वप्रथम कहाँ प्रयुक्त की? चंपारण में प्रयुक्त की थी। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प, संकल्प की लिया? किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प लिया? 1940 में। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कब पारित हुआ? 1942 में। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बाद किस राज्य को भारत संघ में सैनिकों सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिला लिया गया था? हैदराबाद को। सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया? 1945 में। असहयोग आंदोलन का शुभारंभ कब हुआ? 1920 में। असहयोग असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया गया? चौरी चौरा में हुई हिंसक घटना के कारण इसको वापस लिया गया। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में अमृतसर में हुआ था। रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस में। गांधी इरविन समझौता कब हुआ? उन्नीस सौ इकतीस में। गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित था? सविनय अवज्ञा आंदोलन से। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे। काकोरी डकै काकोरी ट्रेन डकैती के नायक कौन थे? राम प्रसाद बिस्मिल। स्वराज दल की स्थापना किसने की? मोतीलाल नेहरू और बी आर दास ने जो है स्वराज दल की स्थापना की थी। साइमन कमीशन भारत कब आया था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। किस अधिनियम में भारत में पहली बार संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? 1935 के अधिनियम के द्वारा किया गया था। तेईस फरवरी उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण के लिए राजी किसने किया? सरदार पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। जालियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया? जनरल ओडायर ने दिया था। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? सुभाष चंद्र बोस ने। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत ने अपनी आज़ादी का पहला जश्न कहाँ मनाया था? कोलकाता में मनाया था। भारत व पाकिस्तान के बीच विभाजन किस योजना के तहत हुआ? माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। महात्मा गांधी की हत्या कब व किसने की? तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को नाथूराम गोडसे ने किया था। स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? सी राजगोपालाचारी था। महात्मा गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए जो है लंदन गए थे। और सहयोग आंदोलन के शुरू होने के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड था।
इंडिया फॉर इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी? चितरंजन दास ने लिखी। जनरल डायर की हत्या किसने की? उधम सिंह ने किया था। जनरल डायर जो कि जालियांवाला बाग हत्याकांड में, जालियांवाला बाग में गोलियां चलाने का आदेश इसी ने दिया था और इसकी हत्या उधम सिंह ने किया था। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इक्कीस में। डांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया? तीन सौ पचासी किलोमीटर जो है दूरी तय करके पैदल चौबीस दिनों में पैदल चले थे, तब जाकर जो है नमक कानून तोड़ा, मतलब कानून तोड़ा था। जालियांवाला बाग हत्याकांड, जालियांवाला बाग कांड के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। किसे कालकुर्ती के नाम से जाना जाता है? खुदाई खिदमतगारों को जाना जाता है। उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पंजाब में हुए अत्याचारों के फलस्वरूप किसने ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधि लौटा दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने लौटा दी थी ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधि। डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी? जवाहरलाल नेहरू ने। स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ की गई? इलाहाबाद में। इंडियन लिबर इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की? उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी महात्मा गांधी जी ने किया था। इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को स्वतंत्र भारत की आज़ाद आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा कहाँ पर की गई? सिंगापुर में किया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? चर्चिल था। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी का अधिवेशन कहाँ हुआ? हरिपुरा में हुआ था। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? बटलर कमेटी भारत सरकार व देशी राज्यों के संबंध राज्यों के बीच संबंध सुधारना। ठीक है। करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने। उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी के कराची अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की। भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का क्या कारण था? इसके सभी सदस्य अंग्रेज थे, इस, इसीलिए इसका बहिष्कार का मुख्य कारण यही था। किस आंदोलन में सरदार पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? बारदौली सत्याग्रह में मुख्य भूमिका निभाई थी। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किसने प्रस्ताव आलेख किसने बनाया? महात्मा गांधी जी ने। स्वतंत्र स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान साबरमती आश्रम किस शहर के निकट था? अहमदाबाद के निकट था। त्रिपुरी अधिवेशन संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था।
किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? महात्मा गांधी जी ने कहा था। फिनिक्स फार्म की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी जी ने। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मनाया था। भारतीय मुसलमानों के लिए पृथक राज्य हेतु पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? चौधरी रहमत अली ने किया था। उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? खाद्य एवं कृषि विभाग था। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? फॉरवर्ड ब्लॉक दल की स्थापना किया था। उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार की कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने की थी। किसने प्रिंस चटगांव शस्त्रागार पर हमले को आयोजित किया था? सूर्य सेन ने आयोजित किया था। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे? सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे। चार अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन में हिंदू मुस्लिम एकता के भाषण किसने दिए? स्वामी शरानंद ने दिए थे। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। लॉर्ड माउंटबेटन का लॉर्ड माउंटबेटन योजना का शुभारंभ कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में। सुखदेव, भगत सिंह व राजगुरु को फांसी कब दी गई? तेईस मार्च सन उन्नीस सौ इकतीस को दिया गया था। नौ सैनिक विद्रोह कब हुआ? उन्नीस सौ छियालीस में। महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी? उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में साबरमती आश्रम की महात्मा गांधी जी ने इसकी स्थापना किया। सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को मनाया, सॉरी, सीधी कार्यवाही दिवस कब मनाया गया? सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को। हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष कौन थे? घनश्याम दास बिरला। पूना समझौता किस वर्ग से संबंधित था? दलित वर्ग से। Hindustan socialist republic association party की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुई। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को प्रारंभ हुआ। हंटर आयोग की नियुक्ति किस कांड के बाद की गई? जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किया गया था। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा जो है भगत सिंह ने दिया था। भारत में पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया? सर सिरिल रेडक्लिफ ने किया था। अर्धनग्न फकीर अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को किसने कहा था? चर्चिल ने कहा था, विंस्टन चर्चिल ने कहा था। खिलाफत आंदोलन किसने चलाया? खिलाफत आंदोलन किसने चलाया? शौकत अली व मोहम्मद अली ने चलाया था। तो दोस्तों ये थे Indian History के important 170 plus question. I hope ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। इसके अलावा आप सभी से एक होमवर्क क्वेश्चन पूछ लेते हैं।
जालियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था उसमें कितने लोग मारे गए थे सरकारी रिपोर्ट के अनुसार और प्रत्यक्षदर्शी के अनुसार? तो आप इन दोनों मतलब दोनों रिकॉर्ड आपको बताना है कि कितने लोग मारे गए थे जालियांवाला बाग हत्याकांड में। तो कमेंट में इसका आंसर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। और इस तरह के वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट में बताएं। इस इस सेशन को कंटिन्यू आगे करेंगे। अगर अच्छे व्यूज और लाइक्स मिलेंगे इस वीडियो पे तो आगे इस तरह के वीडियो ज़्यादातर बनाया करेंगे हम। तो आप अपना ओपिनियन नीचे कमेंट में बताएं लाइक और शेयर के माध्यम से। लाइक ज़रूर करें वीडियो को, ठीक है। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे टाइम टू टाइम, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।